हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part 42 के बारे में। और ये सीरीज़ दोस्तों हमारी पोस्टमार्टम क्लास के नाम से फेमस है, जिसमें हम प्रतिदिन 10 प्रश्नों के बारे में बात करते हैं और 10 प्रश्नों से संबंधित जितने भी प्रश्न एग्जाम में आए हुए हैं या आ सकते हैं उनका पोस्टमार्टम करते हुए चलते हैं। तो ये सीरीज आपके आगामी उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स VPDO VPDO सहित आठ सौ चौवन पदों, कनिष्ठसहायक के सात सौ छियालीस पदों और आगामी पटवारी और पुलिस भर्ती हेतु काफ़ी महत्वपूर्ण है। यानी कि उत्तराखंड के जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिनमें uttarakhand gk का सिलेबस है, उन सभी एग्जाम्स के लिए रामबाण क्लास है दोस्तों आपकी है और काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास है, जिसके आज हम 42वें पार्ट में पहुंच चुके हैं। और इससे पहले के 41 पार्ट आप लोगों ने नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं दोस्तों उन पार्टों को भी। और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर करें दोस्तों, कमेंट जरूर करें और वीडियोज़ को अपने दोस्त के साथ भी शेयर जरूर करें, ताकि आप लोग हमें अधिक से अधिक मोटिवेशन देंगे तो आप लोगों को हम दोस्तों अधिक से अधिक इंपॉर्टेंट प्रश्न देने की कोशिश करेंगे। और ये जो सीरीज है इसमें आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन जो दिया जा रहा है उस पर आपको ज़्यादा फोकस करते हुए चलना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पार्ट 42 को। आज का हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों कि नरेंद्र नगर को टिहरी राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया गया? तो देखिए आपको पता ही होगा कि नरेंद्र नगर की स्थापना नरेंद्र शाह के द्वारा की जाती है, जो कि परमार राजवंश के उनसठवें राजा होते हैं और टिहरी रियासत के पांचवें राजा होते हैं नरेंद्र शाह। उनके द्वारा दोस्तों नरेंद्र नगर शहर की स्थापना की जाती है कब? 1921 में। 1921 में नरेंद्र नगर की स्थापना करने के बाद में 1924 में दोस्तों यहाँ पर राजभवन तैयार होता है। नरेंद्र नगर में राजभवन बनकर कब तैयार हुआ? 1924 में नरेंद्र नगर राजभवन बनकर तैयार हुआ। उसके बाद में 1925 में दोस्तों नरेंद्र शाह के द्वारा अपनी ग्रीष्मकालीन राजधानी नरेंद्र नगर स्थानांतरित की जाती है। तो प्रश्न वही पूछा गया है कि नरेंद्र नगर को टिहरी राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी कब बनाया गया? 1925 में बनाया गया था। जबकि टिहरी राज्य की वास्तविक राजधानी कहाँ स्थित है दोस्तों? वह टिहरी में ही स्थित थी, या त्रिहरी टिहरी का प्राचीन नाम हमें देखने को मिलता है। गणेश प्रयाग भी टिहरी का ही प्राचीन नाम है। मुनि की रेती भी दोस्तों कहाँ स्थित है? टिहरी में ही स्थित है। तो आंसर हो जाएगा 1925। और यहाँ से दो पॉइंट आपको याद रखने हैं कि नरेंद्र नगर की स्थापना नरेंद्र शाह के द्वारा की गई थी कब? 1921 में। नरेंद्र नगर में राजभवन का निर्माण कब पूरा हुआ था? 1924 में। और राजधानी कब स्थानांतरित हुई? 1925 में। वर्तमान में दोस्तों जो नरेंद्र नगर स्थित राजभवन था वह आनंद होटल या आनंद स्पा के नाम से भी जाना जाता है। नरेंद्र नगर का प्राचीन नाम क्या था? तो नरेंद्र नगर का प्राचीन नाम था ओड़ा थली। इतने पॉइंट आपको डायरेक्टली यहाँ से नोट करने हैं। अब नरेंद्र शाह के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, पोस्टमार्टम कर लेते हैं। चलिए नरेंद्र शाह का परमार राजवंश के उनसठवें राजा हैं, टिहरी रियासत के पांचवें राजा हैं। इनकी संरक्षिका के रूप में किसने काम किया था दोस्तों? राजमाता नेपोलिया ने इनकी संरक्षिका के रूप में कार्य किया था। किसके पुत्र थे? कीर्ति शाह के और राजमाता नेपोलिया के, मतलब कीर्ति शाह के पुत्र थे, ठीक है।
इन्हीं के समय पे दोस्तों नरेंद्र हिंदू लॉ आता है। नरेंद्र हिंदू लॉ या नरेंद्र न्याय संहिता के लेखक कौन है? यह है दोस्तों हरिकृष्ण रतूड़ी जी के द्वारा लिखा गया है। नरेंद्र हिंदू लॉ 1918 में यह प्रकाशित होता है। नरेंद्र शाह का कार्यकाल था 1913 से लेकर के 1946 तक। नरेंद्र शाह के द्वारा टिहरी नगर में पंचायतों की स्थापना की गई दोस्तों। नरेंद्र शाह के द्वारा 1920 में यहाँ पे कृषि बैंक की स्थापना भी की जाती है टिहरी में। नरेंद्र शाह के द्वारा ही दोस्तों देवलगढ़ की यात्रा की जाती है तथा जो उनके कुलदेवी है राजराजेश्वरी देवी मंदिर देवी की, उनका जो मंदिर है राजराजेश्वरी देवी का, उनका जीर्णोद्धार किया जाता है। राजराजेश्वरी देवी का जीर्णोद्धार किसने किया, यानी कि राजराजेश्वरी मंदिर का जीर्णोद्धार किसने किया जो देवलगढ़ में है, वह भी दोस्तों नरेंद्र शाह के द्वारा ही किया गया था। टिहरी में प्रथम जनगणना 1921 के समय पे किसके समय पे हुई थी? नरेंद्र शाह के समय पे ही हुई थी, याद रखना दोस्तों, ठीक है। 1921 में ही नरेंद्र शाह के टाइम समय पर टिहरी राज्य में प्रथम जनगणना की गई थी। नरेंद्र शाह को दोस्तों अंग्रेजों के द्वारा किसकी उपाधि दी गई थी? लेफ्टिनेंट कर्नल की उपाधि दी गई थी। और यह प्रश्न एग्जाम में भी पूछा गया है कि अंग्रेजों के द्वारा लेफ्टिनेंट कर्नल की उपाधि किसे दी गई थी, तो नरेंद्र शाह को ही लेफ्टिनेंट की उपाधि दी गई थी। और उपाधि दी किसने थी? तो पर्सी विजडम के द्वारा यह उपाधि दी गई थी। और नरेंद्र शाह को ही अलंकारी की उपाधि भी दी गई थी ब्रिटिशर्स के द्वारा, ठीक है। सर और केसीएसआई की उपाधि दोस्तों कीर्ति शाह की तरह ही नरेंद्र शाह को भी दी गई थी। नरेंद्र शाह का पुत्र कौन होता है? नरेंद्र शाह का पुत्र होता है दोस्तों कौन? मानवेंद्र शाह। नरेंद्र शाह के समय पर दोस्तों दो हमारी काफी बेकार सी घटनाएं होती हैं, काफी प्रमुख घटनाएं होती हैं जो कि उत्तराखंड के इतिहास में हमेशा याद रखी जाती है। रवाई कांड या तिलाड़ी कांड 30 मई 1930 को नरेंद्र शाह के कार्यकाल पे ही होता है। और श्रीदेव सुमन की मृत्यु दोस्तों 25 जुलाई 1944, ये भी श्रीदेव सुमन मतलब इनकी मृत्यु भी नरेंद्र शाह के समय पर ही होती है। और ये पॉइंट मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ठीक है। इसी के साथ हरिकृष्ण रतूड़ी जी ने नरेंद्र हिंदू लॉ इनके ही समय पे लिखा था। इन्होंने दोस्तों सड़कों का प्रचार प्रसार किया, मुनि की रेती से नरेंद्र नगर तक, नरेंद्र नगर से टिहरी तक, मुनि की रेती से देवप्रयाग तक, यानी कि सड़कों का प्रचार प्रसार भी इन्होंने किया था, ठीक है। इनके पद, इनके टाइम पीरियड पर दोस्तों इनका दीवान कौन था? वो था चक्रधर जुयाल, उत्तराखंड का जनरल डायर भी जिसे कहा जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों नरेंद्र शाह अपनी देश विदेश की यात्रा करने हेतु काफी प्रसिद्ध माने जाते हैं। नरेंद्र शाह के समय पर ही दोस्तों टिहरी में आयुर्वेदिक चिकित्सालय का स्थापना हुई उन्नीस सौ तेईस में। और इन्हीं के समय पर दोस्तों टिहरी रियासत का अंतिम भूमि बंदोबस्त हुआ, जो कि टिहरी रियासत के पांचवें भूमि बंदोबस्त के या अंतिम भूमि बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। उत्तराखंड का शेरशाह सूरी भी दोस्तों किसे कहा जाता है? नरेंद्र शाह को ही कहा जाता है, क्योंकि नरेंद्र शाह ने भी शेरशाह की तरह ही काफी सारे मतलब रोडों का निर्माण किया था, ये भी आप कह सकते हैं। तो इतने पॉइंट फिलहाल नरेंद्र शाह से बात करते हैं। बाकी दोस्तों पॉइंट तो बहुत हैं, लेकिन फिलहाल हम इतना ही रखते हैं, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब कुछ एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं कि नरेंद्र नगर में राजभवन का निर्माण 1924 में किया गया, ठीक है। नरेंद्र नगर की स्थापना 1921 में की गई थी नरेंद्र शाह के द्वारा। प्राचीन नाम था क्या? उड़ा थरी। टिहरी में सार्वजनिक पुस्तकालय की स्थापना भी दोस्तों नरेंद्र शाह के द्वारा ही 1923 में की गई थी। टिहरी रियासत का पांचवा और अंतिम भूमि बंदोबस्त उन्नीस सौ चौबीस में नरेंद्र शाह के द्वारा ही किया गया था। और टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना भी उन्नीस सौ चौंतीस में नरेंद्र शाह के द्वारा ही की गई थी। तो नरेंद्र शाह का मोटा मोटा पोस्टमार्टम हमने कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला हमारा दूसरा प्रश्न है दोस्तों कि राज्य में सर्वप्रथम बागवानी फसलों की शुरुआत यूरोपीय मिशनरियों के द्वारा कब से की गई थी? ये प्रश्न भी दोस्तों हमारा काफी इंपोर्टेंट है। बागवानी फसलों की शुरुआत यूरोपीय मिशनरियों द्वारा कब से की गई थी? ये की गई थी अठारह सौ उनसत्तर में। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो उत्तराखंड कृषि से भी दोस्तों एग्जाम में काफी प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, इसी कारण आपको याद रखना है कि बागवानी फसलों की शुरुआत यूरोपीय मिशनरियों द्वारा अठारह सौ उनसत्तर में की गई थी। अब दोस्तों यहीं से एक हमारा प्रश्न इंपोर्टेंट ये भी आता है कि बेलाडोना की खेती राज्य में कब से शुरू हुई थी? तो 1903 से दोस्तों राज्य में बेलाडोना की खेती, खेती शुरू हुई थी, ठीक है, बेलाडोना की, ठीक है, जो कि अफीम के रूप में मतलब इसकी प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और जिर्मेनियम की खेती भी दोस्तों उत्तराखंड में हमारी शुरू की गई थी। इतने पॉइंट याद रखने हैं। बाकी कुछ एक्सप्लेनेशन इसके बारे में पढ़ लेते हैं हम दोस्तों कि बेलाडोना की खेती सर्वप्रथम 1903 में कुमाऊं क्षेत्र से शुरू की गई थी। उत्तराखंड में चाय विकास परियोजना का प्रारंभ कब से हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे से उत्तराखंड में चाय विकास परियोजना का प्रारंभ हुआ था। और चाय विकास संस्थान कहाँ स्थित है दोस्तों? ये अल्मोड़ा में स्थित है, ठीक है। अगला, राज्य की सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ चाय कौन सी है दोस्तों? वो है ऑर्गेनिक चाय। इसी के साथ दोस्तों चाय प्रसंस्करण इकाई की स्थापना कहाँ की गई है? तो चाय प्रसंस्करण इकाई की स्थापना घोड़ाखाल नैनीताल में की गई है। अब एक और पॉइंट यहाँ से इंपॉर्टेंट बनता है दोस्तों, उत्तराखंड में चाय के जो बागान थे या चाय के बीज कहाँ से मंगाए गए थे, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो चीन से उत्तराखंड में चाय के बीज या चाय के बागान मंगाए गए थे। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली दोस्तों नोट डाउन करने हैं, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। और चाय विकास बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? अल्मोड़ा में स्थित है, ये भी मैंने आपको बता ही दिया है। और चाय विकास परियोजना की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे से हुई थी। उत्तराखंड में सबसे प्रमुख दोस्तों हम कहें मसाला कौन सा है उत्तराखंड का सबसे प्रमुख, अगर हम कहें हाँ सबसे प्रमुख सब्जी कौन सी है, तो आलू की दोस्तों उत्तराखंड की क्या है सबसे प्रमुख सब्जी है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है, ठीक है। बाकी उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा किसका उत्पादन होता है दोस्तों? गेहूं का सर्वाधिक उत्पादन होता है। उसके बाद में सेकंड नंबर पे चावल का उत्पादन होता है, तीसरे नंबर पे गन्ने का उत्पादन होता है। और यही तीन फसलें दोस्तों उत्तराखंड की प्रमुख फसलें हैं, ठीक है। अगला एक प्रश्न उत्तराखंड में ये भी आता है कि सेब, ठीक है, सेब के हेतु कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? तो उत्तरकाशी का हर्षिल घाटी दोस्तों सेब की खेती हेतु काफी प्रसिद्ध माना जाता है, ठीक है। और उत्तराखंड के सेब को किस नाम से बेचा जाता है? तो उसको दिल्ली में तो दोस्तों न्यूजीलैंडी ब्रांड नाम से बेचा जाता है, जबकि अन्य राज्यों में इसे हिमाचली सेब कहकर बेचा जाता है, यानी कि उत्तराखंड के सेब की खुद की भी कोई पहचान नहीं है। इतने पॉइंट आप फिलहाल यहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जिला पूर्णतः आंतरिक जिला नहीं है? देखिए दोस्तों तीन प्रकार के जिले होते हैं। एक कुछ जनपद ऐसे होते हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा या दूसरी सीमा से जुड़े हुए लगे रहते हैं, यानी कि दूसरे देशों के साथ जो जनपद अपनी सीमा बनाते हैं उन्हें कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा से जुड़े हुए जिले। उत्तराखंड के पांच जनपद दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सीमा से बड़े हुए जनपद हैं। कौन कौन से? उत्तरकाशी, चमोली, चमोली के नीचे आ जाएगा आपका पिथौरागढ़, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा चंपावत हो गया, उधम सिंह नगर हो गया, ठीक है। ये पांच जनपद हमारे क्या होते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से लगे हुए जनपद हैं, जिसमें से उत्तराखंड राज्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा यानी कि उत्तराखंड राज्य जो है कितने देशों के साथ में अपनी सीमा बनाता है, तो दो देश दोस्तों नेपाल और चीन के साथ में अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, और इन दे, दो देशों के साथ में उत्तराखंड के पांच जनपद अपनी सीमा बनाते हैं। इसलिए हम इन पांच जनपदों को अंतर्राष्ट्रीय जिलों के रूप में या अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जनपदों के रूप में भी जानते हैं। कुछ जनपद ऐसे होते हैं दोस्तों जो कि अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं, यानी कि दूसरे राज्यों से सीमा बनाने वाले जनपद अंतर्राज्यीय जनपद कहलाते हैं। उत्तराखंड के छह जनपद हमारे दोस्तों अंतर्राज्यीय जनपद हैं। आपको बताइए उत्तराखंड राज्य जो है हमारा दो देशों के साथ अपनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, नेपाल और चीन के साथ में। वहीं दोस्तों दो राज्यों के साथ में भी अपनी अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। दो राज्य कौन कौन से? हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो ये दो राज्यों से कितने जनपद सीमा बनाते हैं? छह जनपद। तो उत्तराखंड में अंतर्राज्यीय जनपद कितने हैं? छह हैं। कौन कौन से? उत्तरकाशी हो गया दोस्तों, उसके नीचे आ जाएगा देहरादून, देहरादून के नीचे आ जाएगा हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल, और पौड़ी गढ़वाल के साथ साथ में उसी के जस्ट बगल में नैनीताल और उधम सिंह नगर, ठीक है। हरिद्वार, पौड़ी गढ़वाल, नैनीताल, उधम सिंह नगर, देहरादून और उत्तरकाशी, ये छह जनपद दोस्तों हमारे अंतर्राज्यीय जनपद होते हैं। उसके बाद हमारा आता है क्या, पूर्णतः आंतरिक जिला, यानी कि दोस्तों ऐसे जिले जो ना तो किसी अन्य राज्य से अपनी सीमा बनाते हैं और ना ही किसी अन्य देश के साथ में अपनी सीमा बनाते हैं। ऐसे जिले कितने हैं दोस्तों हमारे? चार जनपद हैं जो कि पूर्णतः आंतरिक जिले। देखिए अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाने वाले जनपद कितने थे? पांच थे। अंतर्राज्यीय अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाले जनपद कितने थे दोस्तों? ये थे छह, ठीक है। और इस छह में भी दो जनपद ऐसे थे जो अंतर्राष्ट्रीय भी बनाते हैं, यानी कि उधम सिंह नगर जनपद और दोस्तों उत्तरकाशी जनपद, ये दो जनपद ऐसे हैं उत्तराखंड के जो कि अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय दोनों सीमाएं बनाते हैं, ठीक है। तो नौ जनपद हमारे ये हो जाते हैं और चार जनपद जो बचे वह पूर्णतः आंतरिक जिले हो जाते हैं, यानी कि जो किसी अन्य देश के साथ में और किसी अन्य राज्य के साथ में अपनी सीमा नहीं बनाते। अब ये चार <clears throat> जनपद दोस्तों कौन कौन से हैं? बागेश्वर, टिहरी गढ़वाल, अल्मोड़ा और रुद्रप्रयाग। तो इसमें से देखिए कौन सा पूर्णतः आंतरिक जिला नहीं है दोस्तों, तो पौड़ी गढ़वाल क्या है, पूर्णतः आंतरिक जिला नहीं है। क्यों? क्योंकि पौड़ी गढ़वाल दोस्तों अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जनपद है जो कि उत्तर प्रदेश के साथ में अपनी सीमा बनाता है। और चार जिले कौन कौन से जाएंगे? टिहरी हो गया, बागेश्वर हो गया, अल्मोड़ा हो गया और दोस्तों रुद्रप्रयाग हो जाएगा। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं, ठीक है। तो ये सीक्वेंस भी याद रखना है। काफी सारे प्रश्न हमने इस एक पॉइंट से डिस्कस अप कर लिए हैं, ठीक है। अब उत्तराखंड राज्य का क्षेत्रफल तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर स्क्वायर है और क्षेत्रफल के अनुसार दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का कौन सा स्थान है दोस्तों भारत में? अठारहवां स्थान है, अठारहवां स्थान है। और उत्तराखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का one point six nine percent है। ये भी आप लोग यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं। चौथा प्रश्न है दोस्तों, महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? मेलों के संबंध में दोस्तों यह कथन पूछा गया है। दनगल मेला पौड़ी में लगता है, पौराणिक तिमुड़ा मेला चंपावत, ललितधुरा मेला बाराकोट, माघ मेला उत्तरकाशी और श्रावणी मेला अल्मोड़ा। प्रश्न पूछा गया कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है या गलत है। तो देखिए दोस्तों दनगल मेला पौड़ी में लगता है, बिल्कुल सही बात है। पौराणिक तिमुड़ा मेला यह दोस्तों चंपावत में नहीं लगता है। ये पौराणिक तिमुड़ा मेला कहाँ लगता है? चमोली जनपद के जोशीमठ के आसपास के क्षेत्रों में ये पौराणिक तिमुड़ा मेला लगता है और जोशीमठ बद्री विशाल के कपाट खुलने से पूर्व हमारा यह मेला लगता है। तो यहाँ पे आप कर लीजिएगा जोशीमठ।
चमोली, ठीक है। तो पौराणिक तिमुला मेला हमारा सुमेलित नहीं है, जबकि लड़ीधुरा मेला दोस्तों चंपावत के बाराकोट में लगता है, माघ मेला उत्तरकाशी में लगता है, बिल्कुल सही है, और श्रावणी मेला अल्मोड़ा में लगता है। श्रावणी मेला दोस्तों अल्मोड़ा के साथ साथ हमारा उत्तरकाशी जनपद में भी लगता है। तो कौन सा कथन असत्य हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी असत्य हो जाएगा, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों एक प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं, उत्तराखंड में कौन से मेले को सात खून माफ मेले के नाम से जाना जाता है? ठीक है, सात खून माफ मेले के नाम से कौन से मेले को जाना जाता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो सुमेलित कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन नंबर बी असत्य हो जाएगा हमारा, क्योंकि तिमुड़ा मेला दोस्तों कहाँ लगता है? जोशीमठ बद्री विशाल के कपाट खुलने से पूर्व चमोली जनपद में तिमुड़े मेले का आयोजन किया जाता है। अगला दोस्तों रणभूत कौतिक का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो टिहरी में रणभूत कौतिक का आयोजन किया जाता है, ठीक है। और बैकुंठ चतुर्दशी मेला कहाँ लगता है दोस्तों? श्रीनगर के कमलेश्वर मंदिर में बैकुंठ चतुर्दशी मेला लगता है। और मानेश्वर मेला कहाँ लगता है? यह चंपावत के मायावती आश्रम के पास वाले क्षेत्रों में लगता है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, पांचवा प्रश्न, ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि खस परिवार कानून पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, doctor L D Joshi ji खस परिवार कानून पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है। अब ये खस परिवार कानून के पुस्तक तो ये हो गए। अगला क्या है दोस्तों? R S Tolia. R S Tolia की पुस्तकें बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको नोट करनी है। British Kumaon Garhwal, British Kumaon Garhwal R S Tolia ji की पुस्तक है। इसी के साथ साथ दोस्तों नैन सिंह रावत और जौहार का इतिहास, नैन सिंह रावत और जौहार का इतिहास भी आर एस टोलिया जी की पुस्तक है। इसी के साथ साथ दोस्तों पटवारी घराट एवं चाय, ये पुस्तक भी डॉक्टर आर एस टोलिया जी की है। उत्तराखंड 15 इयर्स ऑफ डेवलपमेंट, ये पुस्तक दोस्तों एग्जाम में ही पूछी गई है। उत्तराखंड 15 इयर्स ऑफ डेवलपमेंट ये पुस्तक भी किसकी है? आर एस टोलिया जी की ही है। और नैन सिंह रावत अध्यापक सर्वेक्षक एवं अक्षांश दर्पण, यह पुस्तक भी आर एस टोलिया जी की ही है। तो इतनी पुस्तक आपको आर एस टोलिया जी की याद रखनी है। ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, नैन सिंह रावत और जौहार का इतिहास, पटवारी घराट एवं चाई, उत्तराखंड 15 इयर्स ऑफ डेवलपमेंट, इसी के साथ साथ founders of modern administration in Uttarakhand पुस्तक के लेखक भी आर एस टोलिया जी ही हैं। इतने पॉइंट आपको इनसे नोट करने हैं। ई टी एटकिंसन दोस्तों, इनसे रिलेटेड एक पुस्तक काफी महत्वपूर्ण है, Himalayan district gazetteer. Himalayan district gazetteer पुस्तक किसकी है या द हिमालयन गजेटियर पुस्तक किसकी है दोस्तों? वो है एटकिंसन की। इनका पूरा नाम था ई टी एटकिंसन या ई एफ टी एटकिंसन के नाम से इनको जाना जाता है। और एक प्रश्न दोस्तों प्रीवियस एग्जाम में पूछा गया कि ई एफ टी एटकिंसन का मुख्यतः यह किस क्षेत्र से संबंधित है? यह मुख्यतः दोस्तों क्या थे? कीट विज्ञान शास्त्री थे। क्या थे? कीट विज्ञान शास्त्री थे, ठीक है। इसी के साथ साथ यह एक इतिहासकार भी थे और मूलतः ये आयरलैंड देश के निवासी थे। इनकी मृत्यु ब्राइट्स रोग के कारण हुई थी। शेखर पाठक भी दोस्तों हमारे काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि शेखर पाठक की एक काफी महत्वपूर्ण पुस्तक है दोस्तों कुमाऊं हिमालय। कुमाऊं हिमालय पुस्तक के लेखक कौन है? शेखर पाठक जी हैं। इन्हें पद आ, इसी के साथ इनकी एक और पुस्तक है उत्तराखंड कुली बेगार प्रथा, ठीक है। तो उत्तराखंड कुली बेगार प्रथा भी किसकी पुस्तक है? वह शेखर पाठक जी की ही पुस्तक है। ये दो पुस्तकें आपको शेखर पाठक जी के संदर्भ में याद रखनी है, ठीक है। एक और पुस्तक है दोस्तों इनकी और उमा भट्ट की मिक्सअप है, वो एशिया की पीठ पर, ठीक है। वो भी शेखर पाठक और प्रोफेसर उमा भट्ट दोनों की मिक्सअप एक पुस्तक के रूप में उसे जाना जाता है। तो ये बुक्स जो दोस्तों मैंने आपको अभी बताई है ना, ये काफी महत्वपूर्ण बुक्स हैं, आपको ये पुस्तकें डायरेक्टली याद रखनी है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता रहा है। एक और काफी प्रश्न इंपोर्टेंट है दोस्तों, क्या मसूरी मेडले पुस्तक के लेखक कौन है? तो प्रोफेसर गणेश शैली, प्रोफेसर गणेश शैली मसूरी मेडले पुस्तक के लेखक हैं, ठीक है। तो वही चीजें यहाँ पे भी लिखी गई हैं, आप नोट कर सकते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा छठा प्रश्न है कि कौन सा दो वर्षीय फसल चक्र उत्तराखंड के वर्षा आश्रित क्षेत्रों में लोकप्रिय है, ठीक है। तो दो वर्षीय फसल चक्र जो उत्तराखंड के वर्षा आश्रित क्षेत्रों में लोकप्रिय है वो जाएगा धान, गेहूं, मडुआ और पड़ती, ठीक है। क्या धान, गेहूं, मडुआ और पड़ती, ये दो वर्षीय फसल चक्र उत्तराखंड के वर्षा आश्रित क्षेत्रों में लोकप्रिय है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा, डायरेक्टली आप इसे याद रख लीजिएगा, ठीक है। अब इसी के साथ एक दो पॉइंट और है कि राज्य में सर्वाधिक क्षेत्रफल गेहूं की खेती, मतलब सर्वाधिक क्षेत्रफल पर गेहूं की खेती की जाती है, सेकंड नंबर पर चावल और तीसरे नंबर पर गन्ना प्रमुख होता है, ठीक है। और ये खरीफ की फसलें कौन कौन सी होती है? चावल, झंगोरा, चौलाई, राजमा, मंडवा, ये क्या होते हैं? खरीफ की फसलें होती है। यानी कि जो हमारा आप ये कहेंगे खरीफ की फसलें क्या होती है, गर्मी में बोई जाती हैं और मतलब आप ये कहेंगे कि मार्च अप्रैल में, ये अप्रैल मई में फसलें बोई जाती है, मार्च अप्रैल मई में, और काटी जाती हैं अक्टूबर नवंबर के टाइम पे, ठीक है। रबी की फसलें क्या होती है, सितंबर अक्टूबर के टाइम पे बोई जाती हैं और अप्रैल मार्च अप्रैल के टाइम पे काटी जाती हैं। खरीफ की फसलें, रबी की फसलें, ठीक है। और तीसरा क्या होता है, जायद की फसलें भी होती हैं, ठीक है। और यहाँ से ये प्रश्न दोस्तों पूछा गया कि झंगोरा किस टाइप की फसल है या झंगोरा किस ऋतु की फसल है, तो खरीफ की फसल है, ठीक है। खरीफ की फसल है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। खरीफ की फसलों को ग्रीष्म ऋतु की फसलें कहा जाता है, जबकि रबी की फसल को दोस्तों शीत ऋतु की फसलें भी कहा जाता है। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन कर लेने हैं, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है सातवां, उत्तराखंड में चकबंदी समिति का गठन कब किया गया था? देखिए दोस्तों चकबंदी से रिलेटेड काफी सारे न्यूजेस आती रहती हैं न्यूज चैनल्स में या पेपर्स में। तो चकबंदी समिति का गठन उत्तराखंड में किया गया था दो हज़ार नौ में। तो ऑप्शन नंबर बीस का सही हो जाएगा कि उत्तराखंड में सर्वप्रथम चकबंदी समिति का गठन कब किया गया था, यह किया गया था दो हज़ार नौ में। और यहीं से दोस्तों एक दो प्रश्न आपको मैं इसकी व्याख्या में बता रहा हूं, जो कि सभी प्रश्न काफी इंपोर्टेंट है। क्या भारत चक में चकबंदी की शुरुआत कब से हुई थी? उन्नीस सौ बीस से भारत में चकबंदी की शुरुआत हुई थी। जबकि उत्तराखंड में चकबंदी की शुरुआत कब से मानी जाती है दोस्तों? उत्तराखंड में चकबंदी की शुरुआत दो हज़ार नौ से मानी जाती है, जब चकबंदी समिति का गठन सबसे पहले उत्तराखंड में किया गया था। भूमि नापन से संबंधित होता है, भूमि के अरेंजमेंट से संबंधित होता है दोस्तों, क्या है चकबंदी, ठीक है। अगला क्या है, उत्तराखंड सरकार द्वारा पर्वतीय क्षेत्रों में अनिवार्य चकबंदी बना बनने की घोषणा कब की गई थी, या पर्वतीय क्षेत्रों को अनिवार्यतः चकबंदी करने की घोषणा कब की गई थी? छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेरह को की गई थी। इसी के साथ साथ उत्तराखंड राज्य में अनिवार्य चकबंदी लागू करने हेतु पांच सदस्यीय उप समिति भी बीस अगस्त दो हज़ार तेरह को बनाई गई थी। ये तीन पॉइंट आपको अच्छे तरीके से याद करना है। उत्तराखंड में चकबंदी समिति का गठन कब हुआ था? दो हज़ार नौ में। और पर्वतीय क्षेत्रों में चकबंदी अनिवार्य करने की घोषणा छब्बीस सितंबर दो हज़ार तेरह को की गई थी। और चकबंदी लागू करने हेतु पांच सदस्यीय उप समिति का गठन भी 20 अगस्त 2013 को किया गया था। इसी उप समिति के गठन के बाद में अनिवार्य चकबंदी की घोषणा करी गई थी 26 सितंबर 2013 को, लेकिन वर्तमान में उत्तराखंड के काफी कम क्षेत्र पर चकबंदी की गई है। अभी दोस्तों आप लोगों ने जो ये फॉर्म भरा है ना आठ सौ चौवन पदों वाला, इसमें भी पोस्ट है सहायक चकबंदी अधिकारी की और बयालीस सौ रुपये का ग्रेड पे है, यानी कि शुरुआत होगी कहाँ से, अड़तालीस सौ अड़तालीस हजार उनचास हजार के से आपकी सैलरी की शुरुआत होगी। अच्छे नंबर लाओगे तो चकबंदी अधिकारी बन जाना और पैसे पैसे भी, ठीक है। और एक और पॉइंट नोट कर लीजिएगा, उत्तराखंड भूमि सुधार परिषद का गठन कब किया गया था, 2004 में किया गया था। तो देखिए काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों आठवां, उत्तराखंड में किसके द्वारा बीज बचाओ आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। तो उत्तराखंड में बीज बचाओ आंदोलन दोस्तों विजय जलधारी जी के द्वारा चलाया गया था, ठीक है। याद रखना आपको, विजय जलधारी जी के द्वारा उत्तराखंड में बीज बचाओ आंदोलन चलाया गया था। अब यहीं से हमारा एक से दो पॉइंट और बात कर लेते हैं, व्याख्या में मैंने लिखे हुए हैं कि उत्तराखंड स्टेट सीड सर्टिफिकेशन की स्थापना कब की गई थी, तो 14 मार्च 2001 को उत्तराखंड स्टेट सीड सर्टिफिकेशन की स्थापना की गई थी। अगला हमारा पॉइंट है दोस्तों यहाँ से कि उत्तराखंड कृषि नीति कब से लागू की गई थी, तो उत्तराखंड में कृषि नीति तो 2001 से लागू की गई थी। और नई कृषि नीति कब लागू की गई, तो 2011-12 में, वैसे 2011 से नई कृषि नीति लागू की गई थी, ठीक है। और उत्तराखंड में किसान रत्न सम्मान की शुरुआत कब से की गई थी, 2010 से की गई थी। इतने पॉइंट आपको यहाँ से नोट डाउन करने हैं। और बीज बचाओ आंदोलन विजय जलधारी जी के द्वारा चलाया गया था, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में भी पहले पूछा जा चुका है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, नवा प्रश्न है कि राज्य आपदा प्रबंधन योजना एसडीएमपी में कितने सदस्यीय समिति बनाई गई थी, ठीक है, कितने सदस्यीय समिति बनाई गई थी, ये पॉइंट नोट कर लीजिएगा आप दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सात सदस्यीय समिति बनाई गई थी एसडीएमपी हेतु, यानी कि एसडीएमपी की फुल फॉर्म होती है स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट, इस टाइप से होती है कि राज्य आपदा प्रबंधन योजना, ठीक है। और इसकी स्थापना कब की गई थी, एक जुलाई 2013 को दोस्तों एसडीएमपी की स्थापना की गई थी। कब, 1 जुलाई 2013 को। और अभी दोस्तों हाल ही में एक एग्जाम हुआ था, उसमें प्रश्न ये पूछा गया था कि आपदा प्रबंधन से जन जागरूकता हेतु प्रदेश में किस फिल्म का निर्माण निर्माण किया गया था, तो निर्माण किया गया था दोस्तों क्या, डांडी कांडी की गोदमा, डांडी कांडी की गोदमा फिल्म का निर्माण किया गया था उत्तराखंड में आपदा से संबंधित जन जागरूकता फैलाने हेतु, ठीक है। और जनपद स्तर पर दोस्तों आपातकालीन आपदा संचालन केंद्र का टोल फ्री नंबर है एक हजार सतहत्तर, तो ये पॉइंट भी आप डायरेक्टली नोट कर लीजिएगा। और एसडीआरएफ का गठन भी दोस्तों इसी के तहत किया गया था बाद में, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि वैसे तो इक्कीस जुलाई दो हज़ार तेरह को बात आती है, वैसे अक्टूबर दो हज़ार तेरह में एसडीआरएफ का गठन माना जाता है, ठीक है। इससे पहली वीडियो में हमने एसडीआरएफ के बारे में ही बात करी। तो एसडीएमपी यानी कि राज्य आपदा प्रबंधन योजना में कितने सदस्यीय समिति बनाई गई थी, तो सात सदस्यीय समिति बनाई गई थी। ये पॉइंट आपको फिलहाल नोट डाउन करना है। यहीं से दोस्तों एक और प्रश्न आता है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी, यानी कि Uttarakhand state disaster management act कब लाया गया था, तो दो हज़ार पाँच में दोस्तों उत्तराखंड राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। केदारनाथ आपदा दोस्तों उत्तराखंड की सबसे खतरनाक आपदा या सबसे मतलब बड़ी आपदा कहेंगे हम केदारनाथ आपदा को कब आई थी? 16 से 17 जून 2013 को केदारनाथ आपदा आई थी। इसके तहत ऑपरेशन राहत चलाया गया था। इसी के तहत दोस्तों हमारा ऑपरेशन गंगा प्रहार चलाया गया था। इसी के तहत ऑपरेशन सूर्या होप भी चलाया गया था। और इसी के साथ साथ मालपा भूस्खलन दोस्तों ये भी काफी बड़ा इंपॉर्टेंट भूस्खलन है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है, जो कि 17 से 18 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को हुआ था। और मालपा भूस्खलन से बचाव हेतु ऑपरेशन ब्लू एंजल चलाया गया था। इतने पॉइंट आपको फिलहाल यहाँ से नोट डाउन करने हैं। और उत्तराखंड के इतिहास का सबसे खतरनाक भूकंप कब आया था दोस्तों, ये आपको नोट करना है। तो यह आया था 1803 में, जो कि उत्तराखंड का सबसे खतरनाक भूकंप माना जाता है। इतने पॉइंट आपको आपदा से नोट डाउन करने हैं। तो वही लिखा गया है 1 जुलाई 2013 को इसकी स्थापना होती है। डांडी कांडी की गोदमा फिल्म का निर्माण किया गया था। इतने पॉइंट, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है दसवां दोस्तों, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। कुली बेगार प्रथा का विरोध करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा या फिर पंथिया दादा। तो कुली बेगार प्रथा का विरोध करने वाले प्रथम व्यक्ति थे दोस्तों कौन? पंथिया दादा, जिन्होंने दोस्तों मान शाह के समय पर कुली बेगार प्रथा का सर्वप्रथम विरोध किया, विद्रोह किया था। इसी कारण पंथिया दादा को कुली बेगार प्रथा का विरोध करने का विरोध करने वाले व्यक्ति के रूप में जाना है। देखिए दोस्तों, राजा महाराजाओं के समय से हमारी कुली बेगार प्रथा थी, यानी कि बिना किसी आई के सामान ढोना या ये बेगार करना, दूसरे की मजदूरी करना, उसके रहने खाने पीने की व्यवस्था करना, ये सभी कुली बेगार प्रथा के अंतर्गत आता था। और यह राजा महाराजाओं के समय से ही चलता हुआ आ रहा था। लेकिन अंग्रेजों ने दोस्तों इसका बहुत दुरुपयोग किया, जिस कारण क्या हुआ, कुली बेगार आंदोलन हमारा शुरू हुआ। तो प्रश्न अगर आपसे पूछा जाता है सबसे पहले विद्रोह पंथिया दादा ने किया था। यहीं से एक और प्रश्न आता है दोस्तों कि इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा कुली बेगार आंदोलन को कब असंवैधानिक घोषित किया गया, यानी कुली बेगार प्रथा को कब अस, अस, असंवैधानिक घोषित किया गया? तो 1903 में दोस्तों इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा इस कुली बेगार प्रथा को असंवैधानिक घोषित किया गया था। कुली बेगार प्रथा हेतु सर्वप्रथम आंदोलन कहाँ चलाया गया था? तो अल्मोड़ा के खत्याड़ी गांव में सबसे पहले आंदोलन चला था। देखिए तो तीन से चार प्रश्न है। कुली बेगार प्रथा का विरोध करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? वो थे पंथिया दादा, मानसा के कार्यकाल में उन्होंने किया था। दूसरा प्रश्न बनता है कि कुली बेगार प्रथा को असंवैधानिक इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा कब किया गया था? 1903 में किया गया था। तीसरा प्रश्न बनता है कि कुली बेगार प्रथा के विरोध में सर्वप्रथम जन आंदोलन कहाँ हुआ था? तो अल्मोड़ा के खत्याड़ी गांव में हुआ था। ये तीनों पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन कर लेना। अब देखिए दोस्तों, इसमें भी तीन प्रकार थे, कुली बेगार, कुली उतार और कुली बर्दाश्त। कुली बेगार प्रथा में क्या होता था कि मजबूर मतलब जो भी अंग्रेज लोग होते थे उनका सामान ढोना होता था और फ्री में उनका सामान ढोना होता था, कोई भी मूल्य नहीं मिलता था, ठीक है। कुली उतार में क्या होता था कि थोड़ा बहुत मूल्य मिल जाता था। कुली बर्दाश्त में क्या होता था कि जो भी अंग्रेज अधिकारी आ रहा है भाई उसके भोजन, रहने, खाने पीने की व्यवस्था सब आपको ही करनी पड़ती थी। इस कारण इसका काफी विरोध बाद में होने लगा था, ठीक है। और कुली बेगार आंदोलन की शुरुआत कब से हुई? तो आपको याद रखना है 14 से 15 जनवरी 1921 दोस्तों बागेश्वर स्थित जो हमारा उत्तरायणी कौतिक मेला चल रहा था उसी टाइम पे बद्रीदत्त पांडे जी के द्वारा इस कुली बेगार आंदोलन की शुरुआत की गई थी बागेश्वर से। और जो ये कुली बेगार आंदोलन के रजिस्टर थे उन्हें सरयू नदी में बहा दिया गया था। इसी कारण दोस्तों बद्रीदत्त पांडे जी को कुर्मांचल केसरी की उपाधि भी दी गई थी।
और गांधी जी ने दोस्तों, महात्मा गांधी जी ने इस कुली बेगार आंदोलन को असहयोग की प्रथम ईंट कहा था। असहयोग आंदोलन की प्रथम ईंट किसे कहा जाता है? कुली बेगार आंदोलन को कहा जाता है। किसने कहा था? महात्मा गांधी जी ने कहा था। महात्मा गांधी जी ने ही दोस्तों कुली बेगार आंदोलन को रक्तपात हित क्रांति के नाम से भी जाना था। कुमाऊं में कुली बेगार आंदोलन की शुरुआत चौदह से पंद्रह जनवरी 1921 से शुरू हुई थी बद्रीनाथ पांडे जी के द्वारा। और गढ़वाल में दोस्तों सबसे पहले कुली बेगार आंदोलन कब शुरू हुआ था? तीस जनवरी 1921 को चमेटा खाल से यह हमारा कुली बेगार आंदोलन शुरू हुआ था। कुली बेगार आंदोलन से एक प्रश्न दोस्तों जरूर बनेगा आपके आने वाले एग्जाम में, इतनी मैं गारंटी दे रहा हूं। वीडियो देख लीजिएगा, मेरे चैनल पर बनी हुई है उत्तराखंड कुली बेगार आंदोलन by Uttarakhand GK very easy tricks डालिएगा, जरूर एक प्रश्न बनेगा, मैं अभी भी गारंटी दे रहा हूं। इसी के साथ कुमाऊं परिषद से भी दोस्तों एक प्रश्न जरूर मिलेगा। ये कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जहां से हमेशा प्रश्न बनते हैं, तो ये टॉपिक्स आपको अच्छी तरीके से करते हुए चलने हैं। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बाकी चीजें यहाँ पे लिखी गई है। कुली बेगार प्रथा का विरोध सर्वप्रथम अल्मोड़ा के खत्याड़ी गांव के लोगों द्वारा किया गया था और प्रथम कुली एजेंसी की स्थापना उन्नीस सौ आठ में जोत सिंह नेगी जी के द्वारा की गई थी। इसका मुख्यालय कहाँ था? पौड़ी गढ़वाल में था। कुली एजेंसी के तहत क्या होता था कि नंबर लगता था कि भाई आज मैं चले जाता हूँ, कल तो चले जाना, परसों ये चले जाना, इस हिसाब से रजिस्टर बने थे। और आज का आपका दोस्तों होमवर्क का क्वेश्चन है, उत्तराखंड में कुल राष्ट्रीय राजमार्गों की संख्या कितनी है? बीस, इक्कीस, चौदह या फिर उन्नीस। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इसी के साथ साथ दोस्तों हमारा उत्तराखंड का नया ऑनलाइन कोर्स शुरू हो रहा है एक मार्च दो हज़ार इक्कीस से। तो अगर आप इस कोर्स से जुड़ना चाहते हैं तो हमें दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। इसमें दोस्तों हमारा उत्तराखंड का और हिंदी का एक कंप्लीट कोर्स चलता है। अगर आपको उत्तराखंड और हिंदी काफी डिटेल्स में और अच्छी तरीके से पढ़नी है तो आप हमारे इस ऑनलाइन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। एक मार्च दो हज़ार इक्कीस से शुरू होने वाला है, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम्स VDO VPDO कनिष्ठ सहायक सात सौ छियालीस पदों, पटवारी भर्ती, पुलिस भर्ती हेतु काफी महत्वपूर्ण रहने वाला है उत्तराखंड और हिंदी हेतु। अगर आपने आज से पहले उत्तराखंड नहीं पढ़ी है तो आप इस बैच से जुड़ सकते हैं। इसमें आपको दो से तीन महीने बाद आपका एग्जाम होगा दोस्तों, तब तक आपको लगभग लगभग सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट सिलेबस उत्तराखंड का कवरअप करा दिया जाएगा और काफी डिटेल में कवरअप करा दिया जाएगा। फिर आपको उत्तराखंड की कोई भी और किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, वरना नहीं भी जुड़ेंगे तो कोई बात नहीं। टेस्ट सीरीज दोस्तों हमारी कंटिन्यू चलती रहेगी। और दोस्तों अगर आप वीडियो को सपोर्ट करेंगे तो और अच्छा रहेगा दोस्तों। ज्यादा से ज्यादा वीडियोस को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, तभी हमें मोटिवेशन मिलता है वीडियोस को बनाने के लिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time.